फिर सीटी बजाईत है नहीं यहां बैठी कहां से आना होगा भे माइक लू पहले अलो उलास ना कर से उलास साधू जी जी आग्या करें बिना माइक के बोल सकते हैं कोई दोस्त पूछिए हम नाम जान सकते हैं हमारे परचे में आया है ठीक बेंड और कोई बाद बहुत परिशान जॉब के बिजनेस से स्ट्रेस बना रहता मध्यम हो गया बाहर हसते रहते हैं बरतमान में तनाओं में हैं लव चकर चल रहा है साधी करने लेने आये हैं कोशल से साधी कर शकते हैं एक मिनेट हम लिख लें उनका हम पहले उनका निकाल दें थोड़ा सा वो पीछे हो जाता है वो स्वयम भी बीच-बीच में पीछे हो जाता है कैंसर नामा क्रोग तीसरे स्टेश का कंट्रॉल है जी हम अभी सेना बेद देते हैं और हम विभूती भी दे देते हैं बहन और एक और शदी है जो वहाँ पर आरियोवेद उषधाले खुला है उसको मंतर चिकित साथ से और कुछ-कुछ बाला जी की पेरिना से निर्मित करवाई हमने बहन तो अगर आप उसको लें और माता जी को आप बहन दें निश्यत रूप से और आपका गरहस्त जीवन बहुत मंगलमाय है और ज थोड़ा सब बिचलित हो जाता है तो इसलिए आपका सक बढ़ता रहता है और फिर आप पूर निर्ने पे नहीं पहुंच पाते हैं देर मत करो आग्या है खुश हो बहें ठीक बहें चलो सीता राम बहें नाक्षर मां को वस्वइण से परणाम करा दें दर्शन करा देंजिए खुश देंगे सादू जी और सादू जी राम रा रा बेठी यह पा बेन बहें बहें बहुंगां नहीं छुना एयं भेहन स्परशन करना है नियम है उमार कहां से आई अच्छा माइक ले सकते हैं आप साधू जी बोलिए क्या बात कोई बात हमने ऐसा लिखा बालक को सिथिलता है चलता नहीं दिमाग वा ब्रेन कमजोर जनम जात दॉक्टर ने बताया है माइक नजदी करिया है अच्छा इसका नाम क्या है श्रियांज श्रियांज पर करपा होगी परिबार पर भी दया होगी इसे आराम लगेगा ये चल पाएगा साथ परशेंट की गारंटी मंत्र चिकत्सा की धाम से है और दो हजार चब्वीस के पहले तक इसे आराम लग जाएगा जाओ कह दिया नसों में तागत नहीं ले पाता है बैठने में भी इसको दिकत है बैठने में भी इसको समस्या है हमारे गुरू जी कह रहे हैं कि आप अपने घर पर हर पूड़मासी को सत्त नाराण की कथा करवाना प्रारंब कर दीजिएगा और घर पर तीन दिन की अखंड जोती जलाईए समस्यासी बाबा का कहना है कि दी हुई तारीक के अंतरगत आराम लगेगा मतलब लगेगा नेक्स्ट यस उठी है तोनन तोन जाओ ठीक हो जाए तोने जल्दी जाना है आपकी जै चिंता मत करो अंबरनाथ वालो हम फिर आएंगे